हेलो गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गुरदीप और आप देख रहे हैं VIP study group को। आज हम चर्चा करने वाले हैं ब्लू जैकिंग क्या होता है और bluebugging kya होता है, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। आइए दोस्तों देख लेते हैं। आजकल तकरीबन सभी स्मार्ट डिवाइस ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आते हैं। स्मार्टफोन, आईओएस डिवाइस से लेकर कंप्यूटर और कार तक ब्लूटूथ किसी भी डिवाइस को कनेक्ट करें या फिर फाइल शेयरिंग का एक आसान तरीका है। आपको अपने ईयरबड्स या फिर हेडफोन से डिवाइस को कनेक्ट करना हो या फिर किसी के साथ फाइल शेयर करनी हो, यह चीज़ों को आसान बना देता है। अगर आप ब्लूटूथ का सावधानीपूर्वक उपयोग नहीं करते हैं तो इससे ब्लू जैगिंग, ब्लू स्नार्फिंग और bluebugging का खतरा बढ़ जाता है। आइए दोस्तों इन्हीं सभी के बारे में आज हम जानने वाले हैं। ब्लू जैकिंग। ब्लू जैकिंग को कम खतरनाक श्रेणी में रखा जाता है। इस तरह के अटैक में ब्लूटूथ पर अवांछित मैसेज भेजा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट देख लेते हैं। यदि आपका ब्लूटूथ एक्टिव है तो फिर आसपास का कोई अन्य व्यक्ति मैसेज भेजने के लिए आपके ब्लूटूथ का उपयोग कर सकता है। क्योंकि ब्लू जैकिंग के ज़रिए आपके डिवाइस पर कुछ भी इंस्टॉल नहीं किया जा सकता है या फिर उसे कंट्रोल में नहीं लिया जा सकता है, इसलिए ज़्यादातर मामलों में ये बहुत हानिकारक नहीं होता है। दोस्तों जो ब्लू जैकिंग होता है वो इतना ज़्यादा खतरनाक नहीं, नहीं होता है, जो खतरनाक नहीं होता है, लेकिन bluesnarfing ज़्यादा खतरनाक होता है। bluesnarfing से होने वाला हमला ज़्यादा खतरनाक होता है। जहां ब्लू जैकिंग में पीड़ित को अवांछित कंटेंट भेजा जाता है, वहीं bluesnarfing attack में पीड़ित से कंटेंट हासिल किया जा सकता है। जो ब्लू स्नार्फिंग है इसके द्वारा क्या है कि ब्लूटूथ के जरिए कोई दूसरे व्यक्ति के कंटेंट को चुराया जा सकता है, ये ज़्यादा खतरनाक है, जबकि ब्लू जैकिंग इतना खतरनाक नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं। ब्लूस्नार्फिंग के कुछ और पॉइंट हैं। इस तरह के हमले में डिवाइस से पासवर्ड, फोटो, कंटेंट्स, डाटा याद चुराने के लिए ब्लूटूथ कनेक्ट्स में हेर फेर किया जाता है। जो bluesnarfing है उसमें क्या है, ब्लूटूथ के जरिए आपका डाटा चुराया जा सकता है। अब जो लास्ट पॉइंट है bluebugging, इसके बारे में हम देख लेते हैं। ये तीनों ही बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं। दो तो ज़्यादा खतरनाक होते हैं, ब्लूटूथ स्नार्फिंग तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। bluebugging के बारे में देख लेते हैं। bluesnarfing और bluebugging बहुत हद तक एक समान ही हैं। इस तरह के हमले में हैकर्स अपनी डिवाइस तक पहुंच प्राप्त करने के बाद मालवेयर इंस्टॉल कर देते हैं ताकि उन्हें भविष्य में किसी भी एक्सेस मिल सके, किसी भी चीज़ का एक्सेस मिल सके। bluebugging का उद्देश्य आपके डिवाइस पर बग भेजना या जासूसी करना है।
इसमें फ़ोन पर ऐस, ऐसे होने वाली बातचीत को सुना जा सकता है या फिर थर्ड पार्टी ऐप को फॉरवर्ड भी किया जा सकता है। दोस्तों, जो bluesnarfing, bluesnarfing और bluebugging दोनों एक ही जैसे हैं और दोनों बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं। दोनों के के द्वारा आपका डाटा चुराया जा सकता है। दोस्तों, ये दोनों बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं। आगे देख लेते हैं। इसमें डिवाइस के मालिक को अलर्ट किए बिना कॉल भी किया जा सकता है और ऑनलाइन खाते पर या फिर ऐप्स तक भी पहुंचा जा सकता है। दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं। ये दोनों साइबर क्राइम की श्रेणी में आते हैं। दोस्तों, इन चीज़ों से कैसे बचें, इन डिवाइस से जो होने वाला हमला है उसे कैसे बचा जा सकता है, उसके बारे में हम देखने वाले हैं। कैसे बचें इन हमलों से। जब आप ब्लूटूथ का उपयोग नहीं कर रहे हैं तो उसे बंद कर देना चाहिए। सबसे बड़ी अहम बात ये है, किसी भी ऐसे डिवाइस के साथ पेयर ना करें जिन्हें आप नहीं पहचानते हैं। जैसे आपने कोई भी जो ब्लूटूथ के डिवाइस का कोई भी अनजान जो आपके डिवाइस में ऐसा कोई मैसेज आता है तो उसके साथ पेयर ना करें जिसे आप नहीं जानते हैं। मजबूत पासवर्ड का उपयोग करें और पासवर्ड को अक्सर बदलते रहें। अपने डिवाइस को हमेशा अप टू डेट रखें, जो है अपडेट रखें, जो भी आपका डिवाइस है अप टू डेट रखें। ब्लूटूथ के माध्यम से किसी भी तरह की संवेदनशील जानकारी की शेयर करने से बचना चाहिए। इसमें बैंक की जानकारी, पासवर्ड, निजी फ़ोटो व अन्य पर्सनल इंफॉर्मेशन हो सकती हैं। दोस्तों, हमारा वीडियो bluebugging के ऊपर कैसा लगा है इसके बारे में आप कमेंट सेशन में ज़रूर कमेंट करिएगा। हम आपके कमेंटों को देखते हैं और कोई भी सुझाव हो तो आप तुरंत हमें बताइएगा, उस पर हम अमल करेंगे और तुरंत ही अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। बस कमेंट कर दीजिएगा और आपको वीडियो कैसी लगी है, और अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी लोग इस जानकारी को देख सकें या उन्हें जागरूकता हो कि इन चीज़ों से भी साइबर क्राइम हो सकता है। दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।